दिल्ली के द्वारका इलाके में बनने वाले Haj House से जुड़े विवाद में Vishwa Hindu Parishad यानी VHP भी कूद पड़ी है। 6 August को इस मुद्दे पर 660 खापों ने विरोध प्रदर्शन किया था, जिसमें भाजपा नेता भी शामिल हुए थे। अब VHP ने भी इस मुद्दे को उठाया है और दिल्ली की aam aadmi paty सरकार को निशाने पर लिया है। VHP के केंद्रीय संयुक्त महामंत्री Dr Surendra Jain ने कहा है कि द्वारका के स्थानीय लोगों के विरोध के बाद भी बेहद संवेदनशील इलाके में Haj House की प्लानिंग की जा रही है। एएनआई के मुताबिक सुरेंद्र जैन ने कहा है, पालम यहाँ से पास है, हवाई अड्डा भी दूर नहीं है, साथ ही यहाँ काफी भीड़ रहती है। ऐसे में अगर यहाँ अलग-अलग इलाकों से बसें आएंगी तब कितनी भीड़ हो जाएगी। एएनआई की रिपोर्ट के मुताबिक VHP ने कहा है कि केजरीवाल सरकार विरोध के बाद भी नहीं मानी, यहाँ तक कि इस मुद्दे पर हुए विरोध प्रदर्शन पर जवाब भी नहीं दिया। इसके बाद सुरेंद्र जैन ने कहा, VHP किसी भी कीमत पर वहां Haj House नहीं बनने देगा, लोग एक-एक ईंट निकाल लेंगे। दिल्ली की aam aadmi paty की सरकार मुस्लिम तुष्टिकरण कर रही है, हिंदू समाज के खून पसीने की कमाई को उन्हीं के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है, लेकिन VHP दिल्ली को जिहादियों और हिंदू द्रोहियों की राजधानी बनाने के उनके सपने को साकार नहीं होने देगी। बांग्लादेशी और रोहिंग्या मुसलमान घुसपैठियों और Haj House के रूप में जिहादियों के अड्डे तो इन्हें स्वीकार्य हैं, लेकिन कथित हनुमान भक्त यानी अरविंद केजरीवाल को उन्हीं का मंदिर क्यों नहीं सुहाता? मौलवियों को तो ये बड़ा हुआ वेतन देते हैं, लेकिन पुजारियों को कोविड संकट काल में भी सहायता देने से कतराते हैं। सुरेंद्र जैन ने कहा कि दिल्ली की सरकार जिस प्रकार सरकारी जमीन पर सरकारी पैसे से Haj House बनाने में जुटी है, उससे लगता है कि मुख्यमंत्री वोट बैंक के लालच में औरंगजेब का अवतार बनने का ख्वाब देख रहे हैं। VHP से पहले बीती 6 August को 660 खापों ने भी Haj House को लेकर विरोध प्रदर्शन किया था। विरोध में शामिल भाजपा का कहना है कि Haj House को खापों की इच्छा के खिलाफ बनवाया जा रहा है। पार्टी ने इस जमीन पर अस्पताल या स्कूल खोलने की भी मांग की है और कहा है कि दिल्ली सरकार waqf board की खाली पड़ी जमीनों पर Haj House बनाए। उधर आपने इस विरोध को राजनीतिक करार दिया है। पार्टी के विधायक अब्दुल रहमान ने कहा है कि जिस जमीन पर Haj House बनाया जा रहा है वो किसी निजी व्यक्ति की नहीं है, ना ही किसी ने हड़प ली है और ना ही किसी ने अतिक्रमण किया है। बता दें कि बाकी राज्यों की तरह दिल्ली में कोई Haj House नहीं है। हर साल राजधानी से 15 से 20 हजार मुस्लिम हज के लिए जाते हैं। इन यात्रियों में दिल्ली के अलावा पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, चंडीगढ़ और पश्चिमी यूपी के मुस्लिम भी शामिल होते हैं। हर साल हज पे जाने से पहले इन लोगों के लिए रामलीला मैदान और दरगाह फैज इलाही में कैंप लगाए जाते हैं। अब उनकी सुविधा के लिए करीब तिरानवे करोड़ सैंतालीस लाख रुपए की लागत वाला Haj House करीब करीब तैयार है। इस Haj House में एक बार में करीब 350 श्रद्धालु रुक सकते हैं। डीडीए रिकॉर्ड्स के मुताबिक यह Haj House करीब 5000 स्क्वायर मीटर जगह में तैयार किया जा रहा है।
आपके लिए खबर लिखी थी हमारे साथी वरुण ने। आप सभी जानते हैं कि कोरोना वायरस की वजह से देश में हालात कुछ ठीक नहीं है। आप लोग भी सुरक्षित रहिए और अपने घरों के अंदर रहिए। घर से बाहर सिर्फ तभी निकले जब कोई ज़रूरी काम हो। जब भी आप अपने घर से बाहर निकले तो मास्क ज़रूर लगाएं, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें। अगर आपने कोरोना वैक्सीन की डोज नहीं ली है तो वैक्सीन भी ज़रूर लगवा लें। आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें। शुक्रिया।